Hello everyone, welcome to Civilstap Teaching Exam and welcome to the session. So as you all know that कि CSIR NET exam आपका पोस्टपोन हो चुका है और बहुत ही जल्द होप सो कि आपको जल्दी एग्जाम भी देखने को मिलेगा। क्लियर है? अभी जैसे रिसेंट नोटिफिकेशन भी आई थी, वहाँ पे उन्होंने ये कहा था कि एनटीए का जो एनटीए जो है वो CSIR NET के लिए अब दोबारा से पेपर सेट करेगा, तो उसके बाद ही आपका पेपर जो है वो कंडक्ट हो पाएगा। आज का जो आपका ये सेशन रहने वाला है that is on your topic that is important books for chemical sciences for the exam that is your CSIR NET. तो केमिकल साइंसेस <coughs> में CSIR NET से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट बुक्स हैं, यूनिट वाइज यूनिट या टॉपिक वाइज टॉपिक, वो हम सब यहाँ पे डिस्कस करेंगे। I hope कि आप सबकी प्रेपरेशन जो है वो बहुत अच्छी चल रही है। मतलब जो लोग बहुत लंबे टाइम से प्रिपेयर कर रहे हैं, आपको अभी ऐसे नहीं बैठना है, एग्जाम बहुत जल्द देखने को मिलेगा। Just try to solve more and more question और रिवाइज जो है वो आप अपना करते रहिए। और इसी के साथ अभी जो बच्चे बिगिनर्स हैं, जो जस्ट अभी एमएससी में अपने जिन्होंने एंटर किया है या फिर जिनकी मास्टर्स अभी हो चुकी है और वो नेट के लिए प्रिपेयर करना स्टार्ट करना चाहते हैं, तो देखो जब भी हम कोई एग्ज़ाम को देने जाते हैं या हम उसके लिए प्रिपेयर करते हैं तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ होती है उसका सिलेबस, कि उसके बारे में हमें जानना है कि कौन-कौन से टॉपिक है सिलेबस में, ठीक है, उसका पैटर्न क्या है, किस टॉपिक से कितने मार्क्स का आ सकता है, कौन से टॉपिक कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्या चीज़ है जिसको अगर थोड़ा सा छोड़ देंगे तब भी हमारा काम चल जाएगा, उसमें नेगेटिव मार्किंग कितनी है। सो ये सब चीज़ें हमारे लिए जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहता है। और उसके बाद सेकेंड स्टेप में हमारे पास इंपॉर्टेंट होता है कि हमें पढ़ना कहाँ से है, बुक्स जो हैं वो कौन सी फॉलो करनी है, कौन से टॉपिक के लिए कौन सी बुक बेस्ट रहेगी। सो, आज के इस सेशन में हम इन्हीं बुक्स के बारे में जो है वो डिस्कस करेंगे। I hope कि जिन बच्चों ने प्रिपेयर करना ऑलरेडी स्टार्ट कर दिया और वो जो बच्चे जहाँ से भी पढ़ रहे हैं, देखो हर टीचर जो है वो अपना बेस्ट देता है, इसलिए आप जहाँ से भी पढ़ रहे हैं, अगर आप हमारे से स्टडी कर रहे हैं so that trust on us, और इसके साथ अगर आप किसी और के साथ कर रहे हैं तो उन लोगों ने जो भी आपको बुक्स बताई हैं आप वो चीज़ों को फॉलो कर सकते हैं, राइट। इसके अलावा वहाँ पे जो असाइनमेंट्स मिलती हैं या आपको क्वेश्चंस प्रोवाइड किए जाते हैं वो कहीं ना कहीं आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल भी रहता है। क्लियर? सो जहाँ से भी जो बच्चे स्टडी कर रहे हैं, चाहे आप हमसे स्टडी कर रहे हैं, चाहे आप किसी और से स्टडी कर रहे हैं, just try to solve those assignments which are provided by them, right? Because ये चीज़ आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी और कहीं ना कहीं आपके लिए ये चीज़ जो है वो बेनिफिशियल भी रहेगी, क्योंकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस जो हैं वो सॉल्व करने के लिए मिलेंगे, right? So let's start today's class जो आपके पास किसके ऊपर है, जिसमें हम स्टडी करेंगे आपकी important books for your exam chemical sciences, right? So let's start it. देखिए सबसे पहले अगर मैं बात करूं इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री की, as you know inorganic chemistry से कभी-कभी ज़्यादा क्वेश्चंस भी देखने को मिल जाते हैं, कभी-कभी मॉडरेट लेवल के क्वेश्चंस भी यहाँ से देखने को मिल जाते हैं।
अभी CSIR NET में क्या है, आपके पास जो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री है यहाँ पे अप्रॉक्सीमेट आपकी 12 यूनिट्स हैं, जिसमें अगर मैं सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की बात करूँ तो ऑलरेडी बहुत सारी वीडियोस इसके ऊपर बनाई जा चुकी हैं। और अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, अ, इंपॉर्टेंट टॉपिक की, specially from the inorganic chemistry, so सबसे पहले आपके पास आता है OMC। Organometallic chemistry is one of the most important topic from this chapter, right. इसी के साथ I can say कि यहाँ पे ऑर्गेनोमेटेलिक केमिस्ट्री तो नंबर 1 पर है ही है, उसके बाद आपका कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। इसी के साथ बाकी जो चैप्टर है लाइक केमिकल बॉन्डिंग, तो वहाँ से 2 से 4 मार्क्स का आपको देखने को मिल सकता है। मेन ग्रुप एलिमेंट और एफ ग्रुप एलिमेंट से कभी-कभी क्वेश्चंस आ जाते हैं, कभी-कभी क्वेश्चंस नहीं भी आते हैं, ठीक है। लेकिन मैक्सिमम क्वेश्चंस जो हैं वो आपको श्योर रहता है कि कहाँ से देखने को मिलेंगे, एसिड बेस केमिस्ट्री से, ऑर्गेनोमेटेलिक केमिस्ट्री से और कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री से श्योर रहता है कि आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। Now let's discuss which book is best for which topic. तो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री की, तो यहाँ पे आप normal Indian author Ajay Kumar की बुक को फॉलो कर सकते हैं और इसी के साथ Mizler and Tarr, Parcel and Coates की बुक जो है वो मोर देन इनफ रहेगी। इसी के साथ अगर आप अजय कुमार और मिजलर और टार में एग्जाम्पल्स को अगर आप एक बार देख लेते हैं, सो वो भी आपके पास क्या रहेगा, मोर देन इनफ रहेगा। इसी के साथ organometallic chemistry, as I said this is one of the most important topic, तो इसके लिए जो बुक प्रेफर की जाएगी that is your Ajay Kumar, B D Gupta और ए एलाइस की बुक आपके लिए सुटेबल रहेगी। नेक्स्ट है bio inorganic chemistry. Bio inorganic chemistry Ajay Kumar या हुए की बुक से आप इसको कर सकते हैं। And the next one is what, that is your analytical chemistry, जो आप स्कूक की बुक से कर सकते हैं। एसिड एंड बेस केमिस्ट्री की बात करूँ तो मिजलर एंड टार, और आप देख सकते हैं कि मिजलर एंड टार बुक जो है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है, तो आपने इस बुक को ज़रूर जो है, आ, अगर आप नहीं खरीद सकते हैं तो इसको जो है आप पीडीएफ फॉर्म में डाउनलोड कर सकते हैं, नेट के ऊपर आपको अवेलेबल रहेगी। लेकिन इस बुक को एटलीस्ट एक बार आप ज़रूर पढ़ के जाएँ, राइट। इसी के साथ आपके पास है मेन ग्रुप एलिमेंट्स की बात करूँ तो जेडली की बुक और ग्रीनवुड आपके लिए जो है वो सही रहेगी। इसी के साथ F book, F group elements के लिए Housecraft, this is also the very nice book और बहुत अच्छे से इसमें चीज़ें एक्सप्लेन की गई हैं। So Housecraft is one of the most important. And the next one is what, that is your chemical bonding, जिसमें मैं प्रेफर करती हूँ Mizler and Tarr and Parcel and Coates की बुक। तो अभी आप यहाँ पे अगर मैं कुल मिला के बात करूँ कि कौन सी बुक जो है वो ज़्यादा मैंने यहाँ पे मैं देख सकती हूँ कि बहुत ज़्यादा आपको देखने को मिल रही है, सो I prefer you कि आप जो है एक अजय कुमार की बुक के साथ जा सकते हैं, क्योंकि ये आपको इजीली अंडरस्टूडेबल भी रहेगी और साथ में आप जो है इसी के साथ किसके साथ जा सकते हैं, मिजलर एंड टार की बुक के साथ जो है वो आप जा सकते हैं। This Mizler and Tarr book is very very important from the foreign authors. And the next one आपके पास एक जेडली और हाउस क्राफ्ट की बुक रहती है। हाउस क्राफ्ट बुक में भी चीज़ों को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है। सो ये जो बुक्स हैं वो आपके लिए इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाली हैं, डन। इसी के साथ बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ, that is your organic chemistry की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे सबसे पहले है आपके पास एरोमेटिसिटी, जो आपका फर्स्ट टॉपिक भी रहता है। इसके लिए आप कैरी एंड सैंडबर्ग और साथ में जेरी मार्च की बुक को फॉलो कर सकते हैं। नेक्स्ट है रिएक्शन इंटरमीडिएट्स के लिए this book is very nice और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है, that is your Clayden और क्रैथर्स की बुक। बहुत सारे आपने देखा होगा कि क्रैथर्स के ऊपर जो है वो बहुत सारी चीज़ें जो है वो आपको देखने को मिलती हैं, क्योंकि डायरेक्ट नेट में जो क्वेश्चंस आते हैं वो आपको इन दोनों बुक से देखने को मिल सकते हैं, राइट। इसी के साथ stereochemistry one of the most important one, that is P S Kalsi and Nasipuri की बुक आप फॉलो कर सकते हैं। रिएजेंट जो कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में एक one of the most important है, that is Clayden and Crathers की बुक को फॉलो किया जा सकता है। Naming reaction again one of the most important topic, इसमें आप क्लेडन एंड क्रैथर्स और इसी के साथ रिएक्शन और मैकेनिज्म। तो देख लीजिए ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में अगर आप सिर्फ क्लेडन और क्रैथर्स की बुक को करके जाते हैं, एक बुक को थोरो स्टडी कर लो, एक बुक को जो है वो एमसीक्यूज के लिए रख लो। वैसे तो एमसीक्यूज दोनों से ही करने हैं, लेकिन स्टडी एक ही कर लो, दूसरी बुक से क्या करो एमसीक्यूज अटेम्प्ट कर लो। तो इस तरीके से आपके पास काफ़ी हद तक क्वेश्चंस भी प्रिपेयर हो जाएँगे और आपका जो कॉन्सेप्ट रहेगा वो भी आपके पास वहाँ पे क्लियर हो जाएगा, राइट। सो ये कुछ टॉपिक्स है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री से रिलेटेड। I hope कि ये चीज़ें आपको क्लियर हो रही हैं। अभी जैसे आप ना यहाँ पे देख रहे हो, ठीक है, मैंने यहाँ पे छह टॉपिक्स लिखे हैं। इन छह टॉपिक्स में से बात करूँ तो जैसे reagent, naming reaction, stereochemistry one of the most important है। स्टीरियो केमिस्ट्री में जैसे हमारे कॉलेज लेवल के ऊपर हमें पीएस कलसी भी फॉलो करवाई जाती है। इसी के साथ आप देख सकते हैं कि क्लेडन एंड क्रैथर्स जो है वो one of the most important book है, तो इस बुक को आपने ज़रूर फॉलो करना है, राइट। इसी के साथ ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के कुछ और टॉपिक्स हैं, that is pericyclic reaction, जहां से श्योर रहता है कि आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। So for this you again follow the book Clayden and Crathers, so you can check it from here कि this book is important. Most of the topics जो हैं वो आपके इसी बुक से कवर हो जाएंगे, राइट। इसी के साथ फोटो केमिस्ट्री है, that is Jagdamba Singh के द्वारा आप इसको कर सकते हैं। Heterocyclic chemistry again from Clayden, natural products के लिए ब्रूसी और क्लेडन की बुक कर सकते हैं, और ऑर्गेनिक स्पेक्ट्रोस्कोपी के लिए पीएस कलसी और Pavia. So I can say all over अगर मैं एक कंक्लूजन निकालूं तो एक क्लेडन की बुक रहेगी, एक आपके पास रहेगी, मैं प्रेफर करूंगी क्रैथर्स की बुक, और एक मैं स्टीरियो केमिस्ट्री के लिए देख लीजिए एक पीएस कलसी तो है ही है, जहां से आप कॉन्सेप्ट को स्टडी कर लग-, कर सकते हैं, बट पाविया की बुक जो है वो अपने आप में एक बहुत अच्छी बुक है। यहाँ से अगर आप एग्जाम्पल्स को क्वालिफाई करने का या एग्जाम्पल्स को सॉल्व करने का ट्राई करेंगे तो वो आपको कहीं ना कहीं बेनिफिट देगा ही देगा। So I suggest you these four books specially for the organic chemistry. As you know organic chemistry से जो क्वेश्चंस होते हैं वो आपको एक अच्छा खासा क्वेश्चन जो है वो यहाँ पे देखने को मिलता है। सो फॉरेन ऑथर्स की बुक से एक बार प्रैक्टिस करना आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, right. So this is all about the organic chemistry books. और इसी के साथ नेक्स्ट चलते हैं the last one, that is your physical chemistry में अगर मैं बात करूं तो जैसे देख सकते हैं कि ग्रुप थ्योरी में ऐसे तो आप एस वन लक्ष्मी को भी फॉलो कर सकते हैं, बट मोस्टली मैं आपको बोलूंगी कि you can go with F A Cotton because this is more beneficial. F A Cotton जो है वो काफ़ी कॉन्सेप्ट क्लियर भी कर देता है और इसके एग्जाम्पल्स भी आपको इजीली समझ में आ जाएंगे, तो you can go with F A Cotton. ठीक है, बहुत सारे एग्जाम्पल्स जो हैं वो ग्रुप थ्योरी से यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। इसी के साथ आप फिजिकल स्पेक्ट्रोस्कोपी तो वेनवेल के साथ आप जा सकते हैं। क्वांटम केमिस्ट्री के लिए के एल कपूर या फिर डोनाल्ड मैक्यूरी की बुक को फॉलो कर सकते हैं। और अगर किसी को क्वांटम केमिस्ट्री को नॉर्मल लेवल के ऊपर ही रखना है तो K L Kapoor book is enough for the quantum chemistry. इसी के साथ थर्मोडायनेमिक्स की बात करूँ तो रस्तोगी एंड मिश्रा की बुक होगी, आइगल एंड रेड की बुक जो है वो इसके लिए प्रेफर रहेगी। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में आप के एल कपूर को फॉलो कर सकते हैं और बाकी जितने भी चैप्टर्स हैं वहां पे आप जो है पुरी शर्मा पठानिया, के एल कपूर और एटकिंस की बुक को फॉलो कर सकते हैं। एज you know that कि एटकिन की बुक को फिजिकल केमिस्ट्री का बाइबल कहा जाता है। सो एट the end अगर मैं one of the most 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 important book की बात करूँ तो वो आपके पास कौन सी रहेगी, एटकिन रहेगी। Otherwise F A Cotton is best for the group theory. और इसी के साथ अगर किसी को लगता है कि मुझे अभी पहले नॉर्मल चलना है तो आप वहाँ पे जैसे इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में हम पुरी शर्मा कालिया को फॉलो करते थे, तो ऐसे फिजिकल केमिस्ट्री में आप पुरी शर्मा पठानिया को फॉलो कर सकते हैं। नेक्स्ट जो मैंने यहाँ पे कॉमन बुक देखी जो कि मुझे इंपॉर्टेंट लग रही थी, that is your K L Kapoor is important one. Rastogi and Mishra की बुक आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी। इन जनरल अगर आपको लेके चलना है तो पुरी शर्मा पठानिया फॉलो कर लो, एटकिन की बुक को फॉलो कर लो और साथ में कैफे कॉटन की बुक को फॉलो कर लो। ये आपके पास मोर देन इनफ रहने वाला है, क्योंकि फिजिकल केमिस्ट्री की तैयारी के लिए आपको मैक्सिमम जो है वो न्यूमेरिकल्स की ज़रूरत होती है, तो इन बुक्स में इनफ न्यूमेरिकल्स आपको दिए गए हैं जिसके बेसिस के ऊपर आप अपने क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं, right. So this is all about this. I hope कि हमने जितने भी बुक्स को स्टडी किया है आप लोगों को ये चीज़ें क्लियर हो गई हैं कि कौन से टॉपिक को किस बुक से आपको स्टडी करना है। अभी फटाफट से एक बार देख लो कि जैसे मैंने इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री की बात की थी तो आप अगर नॉर्मल लेवल के ऊपर चलना चाहते हैं तो पुरी शर्मा कालिया ले लीजिए, फिर उसके बाद आप अजय कुमार की बुक को फॉलो कर लो, राइट। इस तरीके से आप चल सकते हैं। हाउस क्राफ्ट होगी, मिजलर एंड टार हो गया। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में क्लेडन को पढ़ लो, क्रैथियस की बुक को पढ़ लो, पाविया की बुक को पढ़ लो, आ, मतलब ये तीन चार बुक्स हैं आपके पास। और फिजिकल केमिस्ट्री में Atkin is one of the most important one, K L Kapoor हो जाएगी और साथ के साथ जो है वो वहां पे पुरी शर्मा पठानिया आपके पास रहेगी। तो इस तरीके से आप अपने टॉपिक्स को अच्छे से कवर कर सकते हैं, right. So this is all about this session and I hope कि हमने जितने भी बुक्स के बारे में स्टडी किया है आपको ये चीज़ें समझ में आ गई हैं।
इसी के साथ Civilstap Teaching Exam के प्लेटफॉर्म पर आपकी जितनी भी क्लासेस रहती हैं या जितना भी स्टडी मटेरियल आपको प्रोवाइड किया जाता है वो आपको प्रोवाइड होता है Civilstap Teaching Exam Telegram channel पे। तो इस चैनल को आपको ज़रूर ज्वाइन करना है क्योंकि CSIR NET से रिलेटेड जितनी भी क्लासेस हो रही हैं या इसके अलावा यूट्यूब पे जो भी क्लासेस चलती हैं सबका पीडीएफ फॉर्मेट आपको इसी चैनल के ऊपर अवेलेबल रहेगा, right. So this is all about the today's session. I hope कि आपको चीज़ें समझ में आ गई हैं। तो जाने से पहले सभी ने लाइक करके जाना है, सेशन को शेयर कर देना है और सब्सक्राइब ज़रूर करना है क्योंकि बहुत ही जल्दी अभी आपको बहुत सारी CSIR NET Chemical Sciences से रिलेटेड वीडियोस देखने को मिलेंगी। Clear? So this is all about. Thank you so much everyone.